Hey guys, it's Divyansh, welcome back to another episode of Football Daily. और आज के एपिसोड में ना हम सबसे पहले बात करने वाले हैं हम हमारे आदर्श नगर के लोकल गोट की, यानी कि मार्को असेंसियो की। अब देखो यार, कल एज यूजुअल एज हमारा जो डेली रूटीन है, Real Madrid का एक हार्ट अटैक मैच खेल रही थी, अपन लोग हार रहे थे, तो ऐसे में कहीं ना कहीं कार्लो एंसेलोटी अपना लेजेंड यहाँ पर आईब्रो उठाता है। सब्स्टिट्यूशंस यहाँ पर करी जाती हैं जिसमें कामाविंगा आते हैं, लूका मॉड्रिच आते हैं, नाचो आते हैं, एंड ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे यहाँ पर हमारा सब्स्टिट्यूशन काम कर जाते हैं एज यूजुअल और Real Madrid जीत जाती है, टॉप ऑफ the table जाती है। अब जहां एक तरफ सेंटियागो बर्नाबू और Divyansh की लाइव स्ट्रीम पे तालियों की आवाजें गूंज रही थी, वहीं हमारा आदर्श नगर का लोकल टट्टा कम बकरा एक्चुअली में बोतलों पे लात मार रहा था। अब पूरी सिचुएशन यहाँ पर एक्चुअली में होती है कि कार्लो एंसेलोटी ने इसको कहता है कि चल एक काम कर, अपना शरीर गर्म कर ले, थोड़ा सा गर्म सा हो जा और वार्म अप कर ले, मे बी आपको इंक्लूड किया जा सकता है गेम में। ये सुन के भाई खुश हो गए, लेकिन जब एक्चुअली में सब्स्टिट्यूशंस की लिस्ट बनाई गई और जब सब्स्टिट्यूशन एक्चुअली में काम मतलब करे गए तो उसमें असेंसियो का नाम नहीं था। इसके बाद जब मीडिया में आ, सोशल मीडिया पे जब वो वीडियो वायरल हुई जहां पर ये बोतलें फेंक रहा है, लाते मार रहा है, जोसे मोरिनो बन रहा है टच लाइन पे, वो काफी ज्यादा वायरल हुए। और इसके रिगार्डिंग मैं तुमको अगर फेमस मतलब अगर जनरल कंसेप्ट बताऊं ना, या फिर तुमको पर्सपेक्टिव और नैरेटिव बताऊं, तो वो काफी ज्यादा एंटी असेंसियो है, जो कि काइंड ऑफ होना भी चाहिए। अब इसका मैं तुमको रीजन बताता हूं। सबसे पहले देखो यार, अगर तुम असेंसियो के फेवर में हो तो तुम कह सकते हो कि यार इसको गेम टाइम देना चाहिए, but at the same time मैंने तुमको इसको बहुत बार बता चुका है कि लाइक Real Madrid के इनसाइड में पता है कि असेंसियो जो है वो एक like you can say fourth priority का राइट विंगर है। सबसे पहले तो यहाँ पर अगर हम इस तरीके के आए तो ईडन हजार्ड को आप तुम सोच सकते हो कि यार हजार्ड को गेम टाइम मिल रहा है तो असेंसियो को गेम टाइम कैसे नहीं मिल रहा। अब इसके पीछे सिंपल सिस्टम है कि हजार्ड को इस टीम में अगर इंक्लूड किया जा सकता है तो वो बेंजेमा के बैकअप पे ही किया जा सकता है, और बेंजेमा का बैकअप भी वो इसलिए आ गया because हमारे बेंजेमा भैया भी इंजर्ड है, और अगर बेंजेमा इंजर्ड नहीं होता तो ईडन हजार्ड भी कभी टीम में आता भी नहीं। अब अगर राइट विंग की बात करें तो सबको पता है सबसे पहले वहां पर जो पहली प्रायोरिटी है वो है वालवर्दे की, और उसके बाद रॉड्रिगो को यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा, एंड then comes यहाँ पर अपने स्लोसेंसियो। तो यहां पर कहीं ना कहीं इसका सिचुएशन, इसका सोल्यूशन क्या है। अब कार्लो एंसेलोटी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा तो है कि देखो मैं इस चीज का ध्यान रखूंगा, लेकिन इसका कोई फर्क होने नहीं वाला, बल्कि मेरे को लगता है कि उसको पनिशमेंट उठक बैठक ही करनी पड़ेगी ड्रेसिंग रूम में। इसका सिस्टम ये है कि 2023 में उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है और Real Madrid उसको रिन्यू नहीं करेगी। He is going to leave Real Madrid as a free agent. थोड़ा सा सेंटी और दुख तो होता है क्योंकि यार ये एक वो बंदा था जो कि मेरे को लगता है कि इसमें वो एटीट्यूड और करिश्मा करिश्मा करिश्मेटिक <laughs> वो था इसमें कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा प्लेयर बनने के लिए, लेकिन वो जब से उसकी एसीएल की इंजरी हुई थी और एक डेढ़ साल के लिए बाहर हुआ था ना, उसके बाद से कहीं ना कहीं असेंसियो कभी पिक अप ही नहीं कर पाया अपनी अपनी परफॉर्मेंस को। साथ ही साथ अगर कल के मैच से एक चीज और बात करें तो एंसेलोटी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस चीज को कंफर्म भी करा था कि मैच जैसे जैसे आगे बढ़ा था ना, मयोरका के सेटअप को देख के कहीं ना कहीं कंफर्म हो गया था कि रॉड्रिगो और ईडन हजार्ड या फिर रॉड्रिगो और नहीं, रॉड्रिगो और ईडन हजार्ड या फिर ईडन हजार्ड और वेलवर्दे से ज़्यादा बेटर एक्चुअली में यहाँ पर रॉड्रिगो और वेलवर्डे की पार्टनरशिप ज़्यादा बेटर लग रही थी। यानी कि तुम देख सकते हो कि आने वाले टाइम में शौक मत होना अगर एक्चुअली में रॉड्रिगो को वो यहाँ पर स्ट्राइकर वाली पोजीशन पे खिला ले तो। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी प्रीमियर लीग की। तो भाई Premier League is set to resume और अभी तुमको पता है कि यहाँ पर जो डेथ हुई थी यहाँ पर क्वीन की, उसके चलते यहाँ पर जो प्रीमियर लीग के गेम्स थे उसको हॉल्ट पर रख दिया गया था। अगेन काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया इस डिसीजन को, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें चल रही हैं, तो आपने प्रीमियर लीग गेम को ही क्यों बंद कर दिया, कंसिडरिंग the fact कि आपको पता है कि वर्ल्ड कप भी है, चैंपियंस लीग भी है, इतना हेक्टिक स्केड्यूल है, तो आपका तो कुछ नहीं, आप तो एक डेट आगे कर दोगे, लेकिन प्लेयर्स पे और भी ज़्यादा प्रेशर पड़ने वाला है। और ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे जो इंटरनेशनल ब्रेक्स होते हैं इसमें भी कहीं ना कहीं आपकी टीम्स, आपके नेशनल टीम्स आपके प्लेयर्स को खिलाती है, तो प्लेयर्स पे ही अल्टीमेटली प्रेशर पड़ता है। अब अगर नेक्स्ट वीक हम प्रीमियर लीग के मैचेस की बात करें तो रिज्यूम तो है, लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पर ही है कि लंदन बेस्ड जो क्लब्स है ना सारे, चाहे हम चेल्सी की बात करें जो कि लिवरपूल को होस्ट करेगी, चाहे हम यहाँ पर आर्सेनल की बात करें, स्पर्स की बात करें, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि तुमको पता है वहाँ पर जो स्टेट फ्यूनरल होगा क्वीन का, उसके चक्कर में पुलिस काफ़ी ज़्यादा शेड्यूल्ड होगी, काफ़ी ज़्यादा बिजी होगी, तो वो यहाँ पर एलोकेट ही नहीं कर पाएगी। बट अपार्ट फ्रॉम that बाकी सारे मैचेस जो हैं वो एज it is जाने वाले हैं। अगर बात करें चैंपियंस लीग और यूरोपियन कॉम्पिटिशन्स की, वो भी एज it is सारे मैचेस जाएंगे, क्योंकि यूएफा फीफा से सब कंफर्मेशन आ गया कि सारी जो अपनी अपनी गवर्निंग बॉडीज हैं वो अपने हिसाब से देख लें, हमारी तरफ से ग्रीन लाइट है। इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी थॉमस टुकल की। तो भाई थॉमस टुकल का अपने सैक होने के बाद पहली बार रिएक्शन आया और काइंड ऑफ मेरे को लगता है कि it's an emotional emotional reaction जो कि हर चेल्सी फैन को सेटिस्फाई कर देगा कि अगर सैक होने के बाद उसको थॉमस टुकल से कुछ सुनना है तो क्या होगा। अब यहाँ पर थॉमस टुकल ने कहा है कि देखो यार मैं काफी ज्यादा डेवेस्टेटेड हूँ, literally one of the worst thing जो कि मैं आ, मैंने सुनी है और मैं इस समय लिख रहा हूँ इसके रिगार्डिंग, वो यही है कि मैं चेल्सी में अब और ज़्यादा नहीं हूँ, चेल्सी का मैनेजर अब और लंबे समय तक नहीं रह पाऊंगा। और ऐसे में उसने चीज़ कहा है कि द क्लब वर्ल्ड कप और चैंपियंस लीग जो मैंने चेल्सी के साथ जीता है वो definitely one of the best memories है मेरी लाइफ की। अगेन मेरे को लगता है कि जैसे तुमको बताया ना कि चेल्सी के फैन जिस तरीके से उससे कनेक्ट करते हैं, he is very popular among the Chelsea fan base, तो ये उसको बिल्कुल पिन पॉइंट करता है। थॉमस टुकल का क्या यहाँ पर फ्यूचर है, क्योंकि उसने लिख दिया, उसने अपने एक हिंट दिया है कि वो बहुत जल्दी तो, नया मैनेजर बन सकता है किसी भी क्लब का। ऐसे में अब मैं तुमको अभी बता देता हूँ कि एक्चुअली में यूवेंटस में भाई खलबली मची पड़ी है। यूवेंटस में एली मसिमिलियानो एलेग्री एक्चुअली में उसके एल लगने वाले हैं, वो या तो वो यूवेंटस के लोड़ा लगवा देगा या वो यूवेंटस उसके एल लगवा देगी बहुत पहले। और ऐसे में थॉमस टुकल टू यूवेंटस हो सकता है। हाउएवर यूवेंटस पोचेटिनो के साथ भी जा सकती है, लेकिन यूवेंटस में अब कहीं ना कहीं थोड़ी सी खलबली मच रही है यार। ऑलरेडी उन्होंने आठ नौ पॉइंट ड्रॉप कर दिया यार। वो यार वो, वो, वो बहुत चूतिया मैनेजर है यार, वो बहुत गंदा फुटबॉल खिलाता है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी क्रिस्टियानो Ronaldo से।
भाई कल के एपिसोड में मैंने तुमको बताया था कि Ronaldo साइकोलॉजिस्ट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट से मिला था। उस टाइम मैंने तुमको क्लियर कर दिया था कि एज ऑफ then वहां पर कोई बज नहीं था, लेकिन अब कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पे इसके रिगार्डिंग काफी ज्यादा बज है। और वो यहाँ पर इस तरीके से है कि जो जिस साइकोलॉजिस्ट से एक्चुअली में क्रिस्टियानो Ronaldo मिला था ना, उसके जो व्यूज हैं वो काफी ज्यादा आ, मतलब कह सकते हो कि थोड़े से हैं, ऐसे ऐसे ही व्यूज हैं। चाहे हम यहाँ पर ट्रांसजेंडर की बात करें या फिर एक्चुअली हम यहाँ पर पेंडेमिक की बात करें, तो उसके व्यूज काफी ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल है। और ऐसे में कहीं ना कहीं जो फैंस है ना वो थोड़े से दिमाग लगाते रहे कि यार ये ये कोलैबोरेशन एक्चुअली में कैसे हो रहा है, ये इसके पीछे क्या रीजन है और क्या यहाँ पर जो उसके व्यूज हैं उसका क्या, तुमको पता है यार सोशल मीडिया पे बकचोदी करने में किसको ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन इसी के साथ एक छोटी सी अपडेट ये है कि एंथनी मार्शियल ने कल अपने इंटरव्यू में ये भी चीज़ बताई कि क्रिस्टियानो Ronaldo is definitely बहुत ज़्यादा हम्बल आदमी है और बहुत ज़्यादा sexy leader on the floor है। लेकिन ऐसे में जब उसने बताया कि मैनचेस्टर यूनाइटेड का बेस्ट प्लेयर जिसके अलॉन्ग साइड वो खेला है वो यहाँ पर वेन रूनी है, उसके लिए वेन रूनी मैनचेस्टर यूनाइटेड का बेस्ट प्लेयर है जिसके अलॉन्ग साइड वो खेला है। ठीक है, तो Ronaldo Real Madrid का हो जाएगा, क्या दिक्कत है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी Ramos और मेसी की। तो भाई इस समय Psg के अगर इंटरनल टॉक्स की बात करें ना, रिपोर्ट्स की बात करें, तो उनके सामने भाई बहुत काम है। और Psg से दो बड़ी खबर है हमारे सामने। सबसे पहले तो वो ये डिसाइड करें कि Ramos और मेसी का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल्स का क्या करना पड़ेगा। दोनों सिचुएशन काफी डिफरेंट है, लेकिन इस समय दोनों ने अपने आप को रीजनरेट करा है और रिजुविनेट करा है अंडर Psg कैंप। अब यहां पर अगर सबसे पहले मैं सर्जियो Ramos की बात करूं तो मेरा ओपिनियन ये है कि Ramos को रिन्यू कर देना चाहिए बिना किसी बकचोदी के, क्योंकि जो पैसा Psg देगी ना, और मेरे को लगता है कि जो परफॉर्मेंस उसकी अभी गाल्टर के अंडर निकल के आ रही है वो बहुत ज़्यादा क्रूशियल है उसकी एज को देख के और उसके करियर को देख के, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जा रहा है। और ऐसे में मेरे को लगता है कि उसको कोई रिदम तोड़ना चाहिए अपना आने वाले टाइम में। ठीक है, उसका गेम टाइम कम होता जाएगा जैसे जैसे एज जाएगी, और मे बी अगर स्क्रीन आता तो काफ़ी ज़्यादा कम होता, बट स्टिल सर्जियो Ramos को Psg में ही रुकना पड़ेगा। ये तो मेरा मानना था। Psg का मानना क्या है? अब Psg का रिगार्डिंग इसके ये है कि ठीक है सर्जियो Ramos बहुत अच्छा जा रहा है, बहुत स्ट्रांग है, अपने एल कैपितानो सेक्सी है, लेकिन कहीं ना कहीं उनको और कंफर्मेशन चाहिए कि यार ये और इंजरी तो नहीं होगा, अभी ये अगर और इंजर्ड हो गया तो फिर खत्म हो जाएंगे हम। और ऐसे में कहीं ना कहीं एक साल का कॉन्ट्रैक्ट ट्रिगर लॉस करने से पहले वो यहाँ पर थोड़ा सा और ज़्यादा वेट करेंगे। तो इसके सर्जियो Ramos के रिगार्डिंग हो जाएगा, क्योंकि वर्ल्ड कप शायद से मेरे को लगता नहीं कि एल कैपितानो वर्ल्ड कप जाने वाला है। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं यहाँ पर लियोनेल मेसी की। तो भाई देखो, तुमको पता है कि मेसी में ऑफकोर्स बार्सिलोना वर्सेस यहाँ पर एज ऑफ now सिर्फ Messi Barcelona versus PSG होगा। इसमें चेल्सी कूदेगी, एमएलएस कूदेगा या फिर सिटी कूदेगी, ये कहीं ना कहीं हमको आने वाले जनवरी ट्रांसफर विंडो में पता चल जाएगा। तुम कहोगे जनवरी में? अब जनवरी में इसलिए क्योंकि छह महीने का जब कॉन्ट्रैक्ट बचेगा तो फिर तुमको खक पक खक पक कुछ ना कुछ सक पकाता हुआ दिख ही जाएगा। अब ऐसे में कहीं ना कहीं तुमको पता है मेसी पूरा ट्राई कर रहा है कि वो इस पर ध्यान ही ना दे अभी। उसके लिए वर्ल्ड कप प्रायोरिटी है और वर्ल्ड कप के बाद ही कुछ देखा जाएगा। लेकिन ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे Psg ये चाहती है कि अगर ऐसा हो गया तो हमारे पास लिटरली दो तीन हफ्ते बचेंगे और बार्सिलोना बिल्कुल दरवाजे पे दस्तक दे देगी। और अगर एक बार बार्सिलोना नेगोशिएशन में आ गया और Psg ने अपना होमवर्क नहीं किया तो फिर कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। ऐसे में they want Messi to be the part of Psg future और उनको पता है और वो पैसा दे सकते हैं, वो पता नहीं क्या क्या दे सकते हैं, तो वो हर हर कोशिश कर रहे हैं कि लियोनेल मेसी को कैसे ना कैसे करके बांधा जाए। ये इसलिए किया जा रहा है जिससे बार्सिलोना अपना काम भी स्टार्ट ना करे। मतलब होता है काम में सक्सेसफुल तो दूर की बात है, वो बार्सिलोना को अपना काम भी स्टार्ट नहीं करने देना चाहते और उनको पता है कि कमिंग जनवरी ट्रांसफर विंडो में बार्सिलोना सबसे पहले सबसे शायद से मेसी के साथ ही कॉन्टैक्ट बनाएगी। हाँ, ये चीज़ बताई जा रही है कि एक्चुअली में वो यूज़ कर सकते हैं कि मेसी बार्सिलोना में सेकंड फिडल या फिर रोटेशन में खेलेगा और Psg में वो उनका मेन प्लेयर होगा। प्लस और जो पैसा एक्चुअली में उनको Psg ऑफर करेगी ना, उसमें लियोनेल मेसी आजीवन अपने लिए गुची के कपड़े खरीद सकता है। मतलब कुल मिला के यहाँ पर तुम समझ गए ना कि बात का सार क्या है यहाँ पर, मतलब ठीक है। लेकिन इसी के साथ यहाँ पर बात करते हैं अब थोड़ी सी बायर्न वर्सेस बारसा। अर्ली मैं तुमको न्यूज़ बताता हूँ यहाँ पर। आप सबसे पहले अगर बार्सिलोना की बात करें तो उनकी लाइनअप यहाँ पर रेडी है, जोश सब है, जोश काफ़ी ज़्यादा हाई है और वो यहाँ पर कहीं ना कहीं बायर्न को अपसेट करने की कोशिश है। लेकिन यहाँ पर लाइनअप की अगर हम बात करें तो गावी और फ्रेंकी डियोंग के बीच में कहीं ना कहीं मामला थोड़ा सा फंसा हुआ है कि कौन खिलाना चाहिए और कौन नहीं खिलाना चाहिए। ऐसे में तुम जरा कमेंट सेक्शन में बताओ तुम एक्चुअल में किसको देखना ज़्यादा प्रेफर करोगे, गावी या फिर फ्रेंकी डियोंग। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें बायर्न की, हाँ वैसे अगर बार्सिलोना से बात करें तो वहां पर शायद से बेलेरिन भी नहीं खेलेगा, जूल्स कोंडे खेलेगा। तो तुमको एरिक गार्सिया, अराउओ और sorry Christensen, Eric Eric Garcia, Araujo और जूल्स कोंडे राइट बैक पे देखने को मिलेगा, जो कि मेरे को लगता है काफी ज्यादा डिफेंसिव कवर आपको दे भी देगा बायर्न के हाई प्रेस को लेके। कई बार बात करें अगर यहाँ पर बायर्न की लेके तो बायर्न में यहाँ पर कहीं ना कहीं देखो कल ही हम बात कर रहे थे और आज यहाँ पर खबर आ भी गई कि इंटरनल ना मामला कुछ ढंग का है नहीं। और ऐसे में प्रॉब्लम ये है कि अब काफी लोग ना बा, बायर्न के ड्रेसिंग रूम में ये मानते हैं कि जूलियन नागल्समैन की अगर कोई खराब परफॉर्मेंस निकल रही है ना तो वो अपने आप को क्रिटिसाइज करने के बजाय एक्चुअली में टीम को ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहा है और इससे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है मैनेजर्स और प्लेयर के बीच में यूनिटी है, वो काफी ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होकर आ रही है कि अगर यहाँ पर बायर्न पॉइंट्स भी ड्रॉप करती है, फिर बायर्न एक खराब परफॉर्मेंस खेल रही है या फिर बायर्न टैक्टिकल ट्वीक्स के चक्कर में एक्चुअली में अपने ही में तो समझ रहे हो ना, मतलब है तो वहां पर कहीं ना कहीं एक्चुअली में जूलियन नागल्समैन अपने आप को ब्लेम करने के बजाय टीम को ब्लेम कर रहा है, जो कि जो सिनर्जी है टीम में वो काफी ज्यादा प्रॉब्लम में आ जाती है। दूसरी चीज की बात करें, मैंने तुमको कल भी बताया था कि अगर लियोन गोरेट्स्का की हम बात करें तो लियोन गोरेट्स्का को भाई आप वो बंदा प्रेशर बना रहा है कि मेरे को चाहिए टाइम, और वो टाइम चाहिए क्योंकि वर्ल्ड कप आ रहा है पास में। वैसे मेरे को लगता नहीं कि उसके वर्ल्ड कप के प्लेस पे कोई ज्यादा बड़ा खतरा होगा, बट हो भी सकता है रिस्क भी लेना। ऐसे में बायर्न को लियोन गोरेट्स्का को आने वाले टाइम में इंक्लूड करना ही पड़ेगा। और क्या वो बारसा के अगेंस्ट स्टार्ट कर सकता है, इसके रिगार्डिंग कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफरेंट ओपिनियन है, क्योंकि ऐसे में जूलियन नागल्स नागल्समैन की बात करें और खुद यहाँ पर साबित्सर जोशुआ किमिच की भी बात करें तो तीनों का एक ही मानना है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे बायर्न के मिडफील्ड पिवट में कोच किमिच और यहाँ पर अगर हम बात करें आ, जो साबत्सर है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले रोल प्ले करता है। लेकिन इसी के साथ बात करते हैं आज की अपनी लास्ट अपडेट की, जो कि आती है मैनचेस्टर यूनाइटेड से। तो एक रिसेंटली काफी अच्छा आर्टिकल था कि क्यों इस समय स्कॉट मैकटोमिने हमको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल रहा है, ना कि कासिमिरो। अब एक इसका बहुत ही डायरेक्ट एग्जांपल ये है कि कासिमिरो के पास अभी मैच फिटनेस नहीं है, लेकिन ठीक है, मतलब मैच फिटनेस तो ऐसा है कि अब ये कहें कि ठीक है हमने अभी ये वाला परफॉर्मेंस देख लिया तो हम कह रहे हैं कि यार मैच फिटनेस नहीं है और शार्पनेस नहीं है। यही चीज़ अगर होती तो ये तो ग्रेजुअली इंक्रीज होगा ना, जबकि जिस तरीके से अगर स्कॉट मैकटोमिने की परफॉर्मेंस है और उसका जिस तरीके से नैरेटिव है यूनाइटेड के फैन बेस में, कैसेमिरो को तो एकदम आ जाना चाहिए था, nobody could have said anything. लेकिन ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे ये बताया गया कि इस पर यहाँ पर अगर सिर्फ एक अगर कोई रीजन है कि स्कॉट मैकटोमिने यूनाइटेड लाइनअप पे क्यों खेल रहा है, तो वो है सिर्फ और सिर्फ मेरिट। एरिक टेन हैग मानता है और ये चीज जानता है कि स्कॉट मैकटोमिने काफी ज्यादा यूजफुल है, जिस तरीके से एरिक टेन हैग अपनी मिडफील्ड में उस बंदे को खिलाना चाहता है, चाहे हम आर्सेनल के अगेंस्ट की परफॉर्मेंस की बात करें, जहां पर तो मैं भी मानता हूं। लेकिन दूसरा रीजन यहां पर यह है कि स्कॉट मैकटोमिने बीइंग छह फुट चार, तो ऐसे में कहीं ना कहीं वो one of the tallest person है जो कि इस यूनाइटेड की बिल्डअप में है, Ronaldo भी नहीं है तो ए, और ऑफकोर्स Ronaldo होता तो वो मिडफील्ड में थोड़ी होता, तो ऐसे में एरियल डुअल्स और उसके डिफेंस को यहां पर कहीं ना कहीं एरियल थ्रेट से प्रोटेक्ट करने के लिए स्कॉट मैकटोमिने काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है, कंसिडरिंग the fact कि जो मलासिया की बात करें या फिर आपने सर लिसरांडा की बात करें, वहां पर काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी। खैर लिसरांडा तो अपने आप में कसौली टाइगर्स का छठा बच्चा है, लेकिन that's it for this episode guys. I hope आपको एपिसोड पसंद आया। एपिसोड पसंद आया तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tuned, stay safe and I will see you in the next episode.